मेरे अभी अभी दिवाल टूट गई इदर से बैठी थी यहीं पर तब तक दिवाल टूट गई कब से बोल रहे हैं तस तासील में जा रहे हैं पटवारी के पास कहीं भी जा रहे हैं तो कोई सुना ही नहीं है अपनी आखों के सामने अपना घर दरटने की कहानी सुनाते सुनाते रमा देवी का गला भराया उत्राखंट के जोशीमट में बना उनका मकान दिनों दिन धस्ता जा रहा है चिंता है कि कहीं पूरा मकान ही धर्ती में न समाजाए इन दिनों ऐसी ही चिंता जोशीमट के सेकड़ों लोगों के जहरे पर है यह मकान दोटने का सिंसिला काफी दिनों से चल रहा है सरकार मतलब जहां सा देती है लेकिन करते कुछ नहीं है हम लोग रात भर आग सेख से क्या अपना गुजारा कर रहे है भार बैठ रहे है बचों का डर है खाने पीने की समश्या हम लोग के सामने खड़ी हो गई है यूँकि हम लोग काम धाम पे जा नहीं सकते है बचों के लचों के लचोड़ने सकते है घर में बहुत ही डर लग लगा है बहुत ही जा लग लग लेज़ा है जोश्यमट के नौ वार्डों में 603 मकानों में दरा रहा है और चाशट परिवारों को अर्स्थाई रूप से विस्थापित किया गया है प्रशासन के आखड़ों को स्तानी कारिकर्ता संदेह की नजर से देख रहे हैं जानकार मानते हैं कि शहर की इस हालत के पीछे अनियोजित विकास जिम्मदार है स्थानी कारिकर्ताओं का अरोप है कि सरकार ने सर्वे रिपोर्ट पर समय रहते कारेवा ही नहीं की जोशी मट को ले करके बहुत सारे अध्यान सबसे पहला अध्यान 1976 में एक कमिटी बनी मिश्रा कमिटी उसने अध्यान किया उस समय शुरुआत में जोशी मट में भूसखलन हो रहा था उस कमिटी ने भी कुछ रिकमेंडेशन की उसने कहा कि जोशी मट के नीचे जो बोल्डर से इसको नहीं हिलाए जाना चाहिए जोशी मट में भारी निर्मान कारे नहीं होना चाहिए जोशी मट भूसखलन के उपर इस्थित है इसलिए यहां भारी निर्मान कारे उपर रोक लगनी चाहिए यहां पानी की निकासी की ब्यवस्ता होनी चाहिए सीवेज की ब्यवस्ता होनी चाहिए यह सारी सर्वे रिपोर्ट सारवजनिक है सरकार के पास है लेकिन धूल फांक रही है सरकार ने उन रिपोर्ट पर कोई काम नहीं किया है उनकी रिकमेंडेशन थी यह जो जोशिमत के नीचे से बन रहे ही टनल है एंटिपीसी की इसको पर कोई कारिवाई अभी तक नहीं है फिलाल जिला प्रशासन ने बॉर्डर रोड ऑगनाइजेशन के तहर चल रहे हेलंग बाइपास निर्मान और एंटिपीसी की तपोवन विश्नुगाड जल विद्युत परियोजना के तहर चल रहे निर्मान कारे को अगरिम आदेशो तक तत्काल प्रभाव से बंद कर दिया है राज्य सरकार ने सहायता के तौर पर प्रभावित लोगों को किराय देनी की घुशना की है जो भी लोगों के घर अभी अंसेव डिकलेर हुए हैं और रहने लायक नहीं बचे हैं तो वो लोग अगर किराय पर रहना चाते हैं कहीं बस तो सरकार द्वारा उनको छे महा के लिए चार अजार रुपे प्रती महा उनको एक साहता की धनराशी उपलब्द कराए जाएगी स्तानी लोग प्रशासन के प्रयासों को नाकाफी मानते हैं और सरकार पर अंदेखी का आरोप लगाते हैं बीतर चौदा महीनों से जोशिमट के लोग सरकार को आगाह कर रहे थे अब लोग आंदोलित होकर सडकों पर हैं तो आज जो ये चक्ता जाम लगा है यहां ये लोगों के पास अंतिम विकल्प था लोग लगातार 14 महीने से सरकार से कह रहे हैं कि हमारे घर मकानों में दरारे आ रही है जमीन धस रही है भूस्खलन हो रहा है मां ढ़ सबती चタवा का जिन्दावा जिन्दावा का यथ ऑजयो अंतिम ध Quindi भागए